दोस्तों ये नया गाजियाबाद का रेलवे स्टेशन है प्लेटफोर्म नमबर दो का अद्रस से आप इस समय देख रहे हैं ये देखिए प्लेटफोर्म नमबर दो गाजियाबाद का नया स्टेशन नया गाजियाबाद रेलवे स्टेशन कहिए और यहां से देखिए धीरे ट्रेन अब चल चुकी है और धीरे धीरे प्लेटफॉर्म पर आगे बढ़ रहे हैं हम ट्रेन के साथ साथ दोस्तों और ट्रेन धीरे धीरे रफ्तार पकड़ेगी और यहां से हम इस व्लोग में आपको ले करके चल रहे हैं यानि नया गाजियाबाद रिल्वे स्टेशन से आ तो बने रहे हैं इस व्लोग में दोस्तों सबी दर्सकों का पीपल फौर इंडिया पर एक बहुत बहुत सवागत है और देखिये टें रफ्तार पकड़ चुकी है और नया गाजियाबाद रिल्वे स्टेशन से पुराने गाजियाबाद रिल्वे स्टेसन तक पहुँछने में बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है दोस्तों तो उत्तर प्रदेश राज्य के मेरट मंडल के गाजेबाद जिले के गाजेबाद सहर के नया गाजेबाद रेल वेस्टेशन से पुराने गाजेबाद रेल वेस्टेशन का ये व्लोग दोस्तों और ट्रेन देखिए देरे देरे रफ़तार के साथ आगे बढ़ रही है और तमाम चीजे रेल के सफर के दोरान जो साथ में द्रस से दिखाई देते हैं वो एक अपने आप में अलग रोमांच पैदा करते हैं पेड़ पोते ऐसे दिखते हैं जैसे की दोड रहे हों और पीछे छूटते चले जाते हैं दोस्तों अपना एक अलग अनोभाव ट्रेन में सफर करने का और अपना एक अलग रोमांच होता है दोस्तों तो गाजियबाद का पुराना जो रिल्वे स्टेशन है वो पहले बना और उसके बाद जब नया गाजियबाद विक्सित हुआ दोस्तों जैसे की कवी नगर, राजनगर, लोहिया नगर और RDC खास करके तो नया गाजियबाद रिल्वे स्टेशन पर पहले हल्ट बनाया गया था लेकिन अब नया गाजियबाद वाकाइद रिल्वे स्टेशन है और दो प्लेटफोर्म है उसके प्लेटफोर्म नमबर दो से इस ट्रेन ने स्टार्ट लिया था और ये जो है दिल्ली सहरनपूर या दिल्ली मेरेट सहरनपूर रेलवे ट्रैक है दोस्तों और इसी पर ये नया गाजेबाद का रेलवे स्टेशन फड़ता है जहां से हमने इस लोग को सुरू किया था दोस्तों तो धीरे धीरे हम पुराने गाजेबाद रेलवे स् होता है रेल में सफर के दोरान दोस्तों है तो सभी दर्सकों का बहुत अभिवादन और अभिनंदन हम करते हैं नया वर्स के उपलक्स में दोस्तों और नय वर्स के पर्थम दिवस यानि पहले दिन इस व्लोग को हम आप के लिए जो है अपलोड कर रहे हैं और नय वर्स की तमाम दर्सकों को बहुत बहुत सुब कामनाए हारदिक बधाई आप सभी के लिए और आप सभी के परिवार जनों के लिए मित्रों के लिए जानकारों और परिचतों के लिए जो नया आने वाला जो वर्स है जो अब आज से आरंब हो रहा है सुरुवात जिसकी हो रही है 2024 सुब मंगल में हो बहुत ज़्यादा आप इसमें उपलब्ती हासिल करें और जो है तमाम खुशी सभी हमारे दर्चकों को हासिल हो और उन से जुड़े तमाम लोगों को उनके सभी परिवजनों को दोस्तों तमाम पी नूएयर हैपी नूएयर दो हजार चोबिस दोस्तों तो देखिये ट्रेन थोड़ा सा धीमी हो चली है और जैसे जैसे आउटर नजदिग आता है यानि कि जो मुख्य रिलवे स्टेशन है गाजयबाद का पुराना गाजयबाद रिलवे स्टेशन उसके आउटर से हुचने वाले हैं लगबग दोस्तों सभी दर्सकों से अनुरोध है कि वीडियो को ज्यादे से ज्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों खासकर गाजयबाद से जुड़े हुए तो तब जो है नोकरी पेशा लोगों की सहूलियत के लिए यहां पर हल्ट बनाया गया और उसके बाद डेवलप होते होते आज वो नया गाजेबाद एक स्टेशन के रूप में हमारे सामने हैं दो प्लेटफर्म हैं महीं से हमने इस व्लोग को सुरू किया था अभी देखिए के नजदीक पहुँचने वाले हैं हम पुराने गाजेबाद रिलवे स्टेशन के दोस्तों तो देरे ठीरे ट्रेन गाजेबाद रिल्वे स्टेशन पहुचेगी और वहीं जाकर इस व्लोग को हम समाप्त करेंगे नए साल पे य cynला है दोस्तों उमीद करते हैं कि आपका इ अच्छे व्लोग हम आपके लिए बहुत जद ला रहे हैं तो देखते रहेगा पीपल फॉर इंडिया दोस्तों और यह देखिए लगबग जो है आउटर आ चुका है पुराने गाजेबाद रेलवे स्टेशन से ठीक पहले ट्रेक बदलती हैं ट्रेन और धीरे धीरे प्लेट रेलवे स्टेशन का प्लेट फॉर्म अब बहुत ज़्यादा दूर नहीं है दोस्तों और यह देखिए ट्रेन थोड़ा सा धीमी हो गई है और ट्रेन धीमी होने का कारण होता है जैसे कि मैं बता चुका हूं के प्लेट फॉर्म के ट्रेक पर जाने के लिए जो ट्रेक बद स्टेशन है गाजियाबाद का बहुत सारी जगहों के लिए यहां से ट्रेन निकलती है चुपती है दोस्तों रुपती है और अब देखिए बहुत ज़्यादा दूर हम नहीं है देखिए थोड़ा सा काम भी चल रहा है काई ट्रेक पर रेलवे करमचारी लगे हुए हैं तो दिखिए अब ट्रेक बदलते बदलते प्लेट फॉम पर पहुंचने वाले ट्रेक पर लगबग ट्रेन जा रही है और पुराने गाजेबाद रेलवे स्टेशन के लगभी लगबग समीफ हम पहुंच चुके हैं दोस्तों तो व्लोक कैसा लगा जरूर बताईएगा दो और कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों नए साथियों से अनुरोध है कि फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करते रहे हैं पीपल फॉर इंडिया को जिससे आने वाले समय में उनको तमाम हमारे नए व्लोग समय से मिल सकें दोस्तों तो एक बार फिर आप सभी को हैपी तो तमाम दर्सकों का बहुत धन्यवाद जिन्होंने पेपल फॉर इंडिया देखने के लिए हमें अपना कीमती समय दिया है दोस्तों और आप देख सकते हैं कि अब लगबग प्लेटफॉर्म आरंब ही होने वाला है तो हम पुराने गाजेबाद रेल्वे स्टेशन पहु पुराना गाजे बाद रेल्वे स्टेशन का ये गाजेबाद जंक्सन पहुच चुके हैं दोस्तों और यह देखे प्लेटफॉर्म करना जारा आपको देखने को मिल रहा होगा तो नया गाजेबाद रेल्वे स्टेशन का ये सफर आरंब हुआ था और ये जो है पुराने गाजबाद रेलवे स्टेशन तक का सफर था दोस्तों ट्रेन के माध्यम से व्लोग कैसे लगा जरूर बताईएगा और देखे प्लेट्फॉर्म का दरसे आप देख रहे हैं तो व्लोग को आगे यहीं समप्त करेंगे आप देख रहे थे पीपल फॉर इंडिया दो तो एक बार फिर व्लोग के अंत में आप सभी को वर्स दो हजार चोबिस की हार देख सुब काम नाएं हैपी न्यू एयर दोस्तों